Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और जैसा कि आप जानते हैं कि TGT PGT 2022 में सीटों की संख्या में वृद्धि और परीक्षा तारीखों को लेकर लगातार क्रमिक धरना प्रदर्शन जारी है। आज भी दिन भर क्रमिक धरना प्रदर्शन जारी रहा, कल भी ये धरना जारी रहेगा। छात्रों ने ये प्रेस विज्ञप्ति जारी की है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के आईएएस अफसर आदरणीय अध्यक्ष वीरेश कुमार राय प्रयागराज में ही हैं, लेकिन डर के मारे वो चयन बोर्ड नहीं आ रहे हैं, क्योंकि चयन बोर्ड को चारों तरफ से छात्रों ने घेर रखा है। एक ना एक दिन वो चयन बोर्ड पर आएंगे ही, तब छात्र उनसे सवाल जवाब करेंगे कि आखिर आप क्या कर रहे हैं और हमारे परीक्षा तारीखों का ऐलान क्यों नहीं हो रहा है और पोर्टल क्यों नहीं खुल रहा है। छात्रों की मांग है कि आप या तो काम करिए या तो इस्तीफा देकर यहाँ से चले जाइए, जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं होंगी हम यहाँ से हटेंगे नहीं। और छात्रों ने भी कहा है कि 75% का लड़ाई लगभग हम जीत चुके हैं, बस आपको थोड़ा सा और सपोर्ट करने की ज़रूरत है, प्रेशर बन रहा है और आप सभी को कल और परसों दो दिन चयन बोर्ड पर ज़रूर आना है। इसी बीच दोस्तों एक अपडेट है कोर्ट से भी, ये भी मैं आपको बता दूं, चयन बोर्ड में सदस्यों की नियुक्ति संबंधी एक मामला था जिसकी सुनवाई आज 9 जनवरी को होनी थी, लेकिन इसमें एक बार फिर से date लग गई है और इस मामले की अगली सुनवाई अब 25 जनवरी को होगी। तो मामला लगातार खिंचता जा रहा है और चयन बोर्ड और शासन के हेरफेर में छात्र फंसते जा रहे हैं। चयन बोर्ड का कहना यह है कि सदस्यों की नियुक्ति हम कर नहीं सकते और शासन सदस्यों की नियुक्ति करने में कोई इंटरेस्ट दिखा नहीं रहा है। पिछली सुनवाई हुई थी 16 दिसंबर को, तब मुख्य सचिव के ना होने की वजह से date मांग ली गई थी और आज 9 जनवरी का date लगा था, लेकिन एक बार फिर से इसमें date लग गई है 25 जनवरी। तो अभी कोर्ट से भी मामला क्लियर होने में समय लगेगा। गोरखपुर जिले का एक मामला है जिसमें सदस्यों की नियुक्ति संबंध में कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा था, लेकिन कोई भी जवाब नहीं दिया जा रहा है और मामला खिंचता जा रहा है। देखते हैं अब अगली सुनवाई में क्या देखने को मिलता है। फिलहाल छात्रों ने अपील की है कि आप यहां पर आइए, सपोर्ट करिए और प्रेशर बनाइए, तभी जाकर कुछ हो पाएगा, नहीं तो भर्ती नए आयोग और चयन बोर्ड के फेर में लंबी लटक जाएगी। तो ये रहा आज वीडियो में एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.